दबंग पर भारी पड़ेगा कमांडो जी यहां जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भाईचान सल्वान खान की फिल्म दबंग 3 का टेलर कल रिलीस कर दिया गया है जिससे फैंस काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं लेकिन दबंग 3 के टेलर को बीट करने के लिए आ रहे हैं विदू चावमल जी आ विदू चावमल की फिल्म कमांडो 3 का टेलर आज यानी 24 उक्तूबर को रिलीस होने वाला है वो कल ही इस बात की पक्की पुष्टी हो गई थी बतना चाहेंगे दबंग 3 के टेलर को जहां तीन भाशाओं में हंगी तमेल उदेलगू में रिलीस किया गया है वहे पर कमांडो 3 को भी लेकर काफी ज़्यादा बज हमें देखने को मिल रहा है दबंग 3 का टेलर एक्सेस में बरपूर रहा है साती सलमान खान के दमदा डायलोग भी इस फिल्म के टेलर को चार चांथ लगा रहे हैं इस फिल्म को 20 दिसमबर 2019 को रिलीस किया जाना है लेकिन ऐसे में दबंग 3 का टेलर हैंस की बीच काफी जादा पसंद किया गया है लेकिस सलमान खान की मुश्किले बढ़ाते होगे नजर आ सकते हैं विदुचामल अपने फिल्म कमांडो 3 के टेलर के साथ हाजिर होने वाले हैं लेकर लेकर देश्कों की इस काफी जादा बज बना हुआ है और इस फिल्म का काफी बेस अधियार किया जा रहा है इसके बाद कमांडो 3 का एक फाइट सीन भी दिखाए गया है जिससे पता चलता है कि फिल्म में फाइट सीन काफी अलग लेवल की होने वाली है साथी लिखा है 2013 में ये प्यार के लिए लड़ा था 2017 में काले ठंके खिलाफ लड़ा था और अब देश के लिए लड़ने वाला है कमांडो 3 की कहानी इस बार काफी ज्यादा अलग होने वाली है वहीं दूसरी और दबग 3 का भी टेलर रिखेंस के जिस काफी ज्यादा पसंद किया है दबग 3 का टेलर इस बार काफी कुछ अलग अलग रहा है जिसमें सल्मान खान यानि चुलगुल पांडे का काफी 22 तरीके से अंदाज लोगों सामने पेश होगा ऐसे में दोस्तों आपकी excitement है इन दोनों फिल्मों के ट्रेलर को लेकर दबग 3 का ट्रेलर जहां कल रिलीस हो चुका है वहें दूसरी और कमांडो 3 का ट्रेलर आज रिलीस होगा तो कहीं ने कहीं कहा जा सकता है कि चुलगुल पांडे पर शायद भारी पढ़ सकते हैं विदूस जामल अपनी फिर्म कमांडो 3 के ट्रेलर को लेकर